Academy. देखिए आरआरसी ग्रुप डी के जो एग्जाम है वो फिनिश हो चुके हैं। जो पांचवा फेज था उसकी डेट थी छः दस दो हज़ार बाईस से ग्यारह दस दो हज़ार बाईस तक, यानी जिसका एग्जाम ग्यारह अक्टूबर तक होने थे वो एग्जाम फिनिश हो चुके हैं। अब जो आरआरसी ग्रुप डी है वो पांचवें फेज में एग्जाम कंप्लीट हो चुके हैं। आरआरसी ग्रुप डी की आंसर की कब तक आ सकती है, ग्रुप डी का रिजल्ट कब आएगा और इसका पीईटी कब होगा और इसकी फाइनल रिजल्ट कब आएगा और ज्वाइनिंग, ये उसके जरिए से उन्होंने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है। उसके आधार पर हम यहाँ से बताएंगे कि इसकी आंसर की कब तक आने की संभावना है, जो आंसर की है वो किस बेस पर और कितने दिनों में आ सकती है। Government of India ministry of railway railway board ने तीन अक्टूबर को ही अपना नोटिस जारी करके बता दिया था up of vacancy in railways in a mission mode regarding, यानी मिशन बोर्ड में वैकेंसी को कंप्लीट करना है। उस आधार पर देखिए अपने नोटिस में उन्होंने बताया है कि जो लेवल वन का है, जो railway group d है, उसका हमें रिजल्ट कब तक देना है और इसका पीईटी कब कराना है, फाइनल रिजल्ट कब देना है और ज्वाइनिंग क्या करानी है, इनका इन्होंने पूरा प्रोसेस बता दिया है। एनटीपीसी की वैकेंसी जो निकल के गई है उसमें जो उन्होंने आंसर की दी थी वो आंसर की जो प्री का एग्जाम हुआ था वो पंद्रह दिनों में आंसर की जारी कर दी थी, पंद्रह डेज में। तो इसकी जो आपकी आंसर की है वो अक्टूबर के लास्ट वीक में, या तो अक्टूबर के लास्ट वीक में जारी हो जाएगी, अक्टूबर लास्ट वीक, या फिर बोल सकते हैं नवंबर के फर्स्ट वीक में, नवंबर फर्स्ट वीक, नवंबर के फर्स्ट वीक में आंसर की जारी होने की पूरी तरीके से संभावना है। कि पहले आंसर की जारी होगी, फिर उस पर ऑब्जेक्शन लिए जाते हैं, ऑब्जेक्शन पर जितने भी स्टूडेंट ऑब्जेक्शन करते हैं फिर उन ऑब्जेक्शनों को दूर किया जाता है। तो उन ऑब्जेक्शनों को इन्हें मतलब दूर भी करना है, फिर एक फाइनल आंसर की जारी करनी होती है, उस आधार पर इन्हें रिजल्ट बनाना होता है। तो उसमें इन्होंने नोटिस में बताया, उस नोटिस को भी हम देख लेते हैं। देखिए नोटिस में आगे क्या बोला है उन्होंने, नोटिस में क्लियर करके बात मेंशन की गई है, regarding level one on release of the CBT results of RRBs with December 2022, यानी दिसंबर 2022 तक इन्हें रिजल्ट देना है लेवल वन का। इन्होंने जो मिशन बोर्ड में भर्ती प्रक्रिया को जारी रखने के लिए जो एक शेड्यूल बनाया उसके according the examination process would have to be taken to conclusion by the RRC of respective railways. Conduct of PET as early as January 2023, जो पीईटी ने कंडक्ट कराने का इनका जो शेड्यूल है वो जनवरी 2023 में, and completion of document verification and medical examination within February 2023। और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल है वो कब कराने की बोला इन्होंने, फरवरी 2023 में बोला है। So as the thereafter be ready with offers of appointments by March April 2023।
कहने का मतलब ये है कि इन्होंने जो रिजल्ट है वो दिसंबर में का निकालने का प्लान है, पीईटी जनवरी में कराने का इनका फुल प्लान है, और जो डीवी और मेडिकल है वो फरवरी 2023 में कराने का इनका प्लान है, और जो ज्वाइनिंग है वो मार्च अप्रैल 2023 में देने का इनका प्लान है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जो आंसर की है अक्टूबर के लास्ट वीक में या फिर नवंबर के फर्स्ट वीक में हंड्रेड परसेंट जारी हो जाएगी। और उसके बाद में जो रिजल्ट है, रिजल्ट इन्होंने दिसंबर में बोला है, तो देखिए रिजल्ट आएगा दिसंबर में, फिर उसके बाद इन्हें पीईटी कराना है, तो उसके बाद में एडमिट कार्ड वो इशू करना होगा जनवरी में। तो रिजल्ट आपका पंद्रह से बीस दिसंबर, पंद्रह से बीस दिसंबर या बोल सकते हैं कि मिड दिसंबर में रिजल्ट आने की पूरी तरीके से संभावना है। पीईटी आपका जनवरी में ही होगा, फिर फाइनल में पीईटी के बाद में डीवीपीएसटी और मार्च अप्रैल में ज्वाइनिंग देने का इनका फुल प्लान है। अगर इसी योजना के तहत चलते हैं तो निश्चित ही आपकी जो आंसर की है वो अक्टूबर के लास्ट वीक में या नवंबर के फर्स्ट वीक में आ जाएगी और रिजल्ट भी दिसंबर में आ जाएगा। अगर जो हमने कट ऑफ बताई है उसके आधार पर अगर आपके मार्क्स बने तो आप अपने फिजिकल की तैयारी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।